तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि अगर आप एक CSC ID लेना चाहते हैं तो CSC ID अब आपको सिर्फ एक दिन में मिल जाएगी। आपको अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो नए प्रोसेस के माध्यम से अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको ID लेने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। सिर्फ आप एक दिनों के अंदर अपना CSC ID चालू कर सकते हैं और ID पासवर्ड आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी। आपको कोई चार्ज भी देने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको टीसी सर्टिफिकेट की ज़रूरत है। सबसे पहले दोस्तों बता दें, अगर आप ये ID लेते हैं तो देख सकते हैं कि आपको इस ID में आपको वो सभी सर्विस देखने को मिलेगी जो सर्विस आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। ठीक है, जितनी भी सर्विस आप यहाँ पे देखेंगे CSC ID में, ये हमारा CSC ID है और ये CSC ID में जितनी भी सर्विस आपको देखने को मिल रही है वही सर्विस आपको एक नया ID लेने में आपको मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे आपको पता ही होगा कि CSC ID से ही आपको आधार सेवा केंद्र भी मिलता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि CSC ई गवर्नमेंट सर्विस के द्वारा अगर आप CSC ID लिए हुए हैं, CSC VLE है, तो अब आप आधार का भी काम कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डायरेक्ट आपको सर्च वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है UCL। ठीक है, सिर्फ आप इतना ही सर्च करेंगे तो देख सकते हैं कि आधार डेमोग्राफी अपडेट UCL। ठीक है, तो मतलब कि CSC ID में अब आपको आधार का भी काम मिलने वाला है और जितने भी सर्विस, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड सर्विस, बैंकिंग से रिलेटेड सर्विस, गवर्नमेंट की ऑल सर्विस यहाँ पे देखने को आपको मिल जाती है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे इंश्योरेंस का काम आप कर सकते हैं, यहाँ पे आप इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे फास्टैग का काम कर सकते हैं, आप अपना मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं ये भी कर सकते हैं, टैक्स का भी काम कर सकते हैं, डीटीएच का भी काम कर सकते हैं। यहाँ से आप पेंशन का ई केवाईसी भी कर सकते हैं और पेंशन के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं, गैस का बिल जमा कर सकते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस जैसे कि आयुष्मान कार्ड अगर बनाना चाहते हैं या आयुष्मान कार्ड केवाईसी करना चाहते हैं तो ये सब काम कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे रेलवे टिकट बुकिंग की भी ऑप्शन मिल जाती है और फी पेमेंट का भी ऑप्शन मिलता है और लोन से रिलेटेड भी काम आपको मिलता है। ठीक है, मतलब कि CSC ID में वो सभी सर्विस देखने को मिलता है जो एक जन सेवा केंद्र में आपको जरूरत है, एक साइबर कैफे में आपको जरूरत पड़ती है। ठीक है, मैंने यहाँ पे आपको बता दिया कि जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि CSC से आप यहाँ पे आधार का भी काम कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आधार डैशबोर्ड और आपके आधार कार्ड का भी काम आप CSC ID से कर सकते हैं। तो आप एक रजिस्टर्ड ID ले लेंगे, यहाँ पे CSC ID से डायरेक्ट आप यूजीएल चालू कर लेंगे तो आधार में अपडेट का पूरा काम आप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि बिल्कुल फ्री में आपको CSC ID कैसे मिलेगी और आपको टीसी नंबर की जरूरत भी यहाँ पे आपको नहीं पड़ेगी। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मैं CSC registration में आया हूँ, यहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट आपको देखने को मिल रहे हैं, लेकिन अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे नहीं लगाना है तो डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे। ठीक है, इसके लिए क्या करेंगे कि आप डायरेक्ट गूगल पे आएंगे और यहाँ पे CSC registration आप सर्च कर लेंगे, ठीक है। जैसे ही दोस्तों CSC registration आप सर्च करते हैं तो यहाँ पे आपको फर्स्ट में ही CSC registration यहाँ पे देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे जब आएंगे तो यहाँ पे अप्लाई का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप न्यू Registration का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। अब नई कैटेगरी के माध्यम से अगर आप CSC new Registration करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आपको दिया गया है कि new Registration portal has been launched and to apply in a new VLE Registration process please visit. मतलब यहाँ पे आपको विजिट करना है तो आप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं डायरेक्ट बिना किसी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना तो यहाँ पे न्यू Registration पे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। जब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि valid your email ID and mobile number. अगर आपका मोबाइल नंबर और ईमेल ID है तो डायरेक्ट आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सेलेक्ट एप्लीकेशन टाइप पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे कि दिया गया है SHG, ठीक है, मतलब सेल्फ हेल्प ग्रुप का अगर आपके पास ID है, ठीक है, जैसे कि NGO, तो उस सब भी काम यहाँ पे अप्लाई आप कर सकते हैं, ठीक है। प्राइवेट बैंकिंग की ID अगर आपके पास है फिर भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बैंकिंग की ID है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, CSC एम्प्लॉय है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और भी बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। इन सभी में से अगर आप आते हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सिर्फ मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। अगर आप मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपका CSC जो है वो आपकी ID जो है वो तुरंत मिल जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे CSC registration में न्यू पोर्टल जो लॉन्च हुआ है, ठीक है, उससे अप्लाई करने में क्या प्रोसेस है, तो यहाँ पे आप सर्च वाले ऑप्शन में आएंगे और यहाँ पे CSC registration search करेंगे और यहाँ पे CSC registration पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पे एक पॉपअप आपको चलते हुए दिख रहा होगा कि फॉर CSC VLE category, ठीक है, new Registration portal has been launched and to apply in a new VLE Registration process, ठीक है। इसका मतलब है कि यहाँ से आप CSC VLE बन सकते हैं और इसके लिए Registration कर सकते हैं, जो एक नया प्रोसेस है। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जब दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों जब यहाँ पे आप आ जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक गेट स्टार्ट वाला आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जब यहाँ पे आप क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट मांगा जाता है जिसमें आपको टीसी की सर्टिफिकेट भी चाहिए और यहाँ पे बैंक बीसी की सर्टिफिकेट भी चाहिए, ठीक है। जब तक आप ये सर्टिफिकेट नहीं लगाएंगे, यहाँ पे आपको दिखा देते हैं, जब तक आप ये सर्टिफिकेट नहीं लगाएंगे तब तक आप CSC ID नहीं ले सकते। यहाँ से अगर आपको अप्लाई करना है तो, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि टीसी Registration नंबर मांगा जा रहा है, उसके बाद यहाँ पे बीसी सर्टिफिकेट या बीएफ सर्टिफिकेट, मतलब आईआईबीएफ जो बैंकिंग फाइनेंस सर्टिफिकेट जो होता है वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए और टीईसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। मतलब दोनों सर्टिफिकेट जब तक आपके पास नहीं होगा तब तक आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते, उसके बाद ही आप एथोराइजेशन वाला अप्लाई करेंगे। अब दोस्तों अगर आपके पास ये सब सर्टिफिकेट नहीं है और आपको CSC ID जो चाहिए वो बहुत ही जल्दी चाहिए, एक दिनों में ही चाहिए, एक दिनों के अंदर ही चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि हमें तुरंत CSC ID हमें मिल जाए तो उसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा CSC ID है, ठीक है। अब CSC ID आपको मिलेगी कैसे, ठीक है, इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि CSC की तरफ से एक नई अपडेट आई है जिसके माध्यम से अब हर एक CSC VLE जो है वो तीन CSC के ऑपरेटर बना सकते हैं, ठीक है। CSC के ऑपरेटर का मतलब होता है कि जितने भी सर्विस आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है ना, वही सर्विस अब ऑपरेटर को भी देखने को मिलेगी। मतलब ऑपरेटर का मतलब असिस्टेंट हो जाता है, ठीक है। मतलब एक ऑपरेटर वही काम कर सकते हैं जो एक CSC VLE करते हैं। मतलब कि यहाँ पे CSC में जो भी सर्विस आपको देखने को मिलती है वही अब ऑपरेटर को भी देखने को मिल जाएगी। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आप आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑपरेटर का एक ऑप्शन मिला है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों डायरेक्ट आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे ऑपरेटर मैनेजमेंट के जस्ट सामने यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऐड ऑपरेटर का, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि ऑपरेटर ID आपको लेनी कैसे है और अप्लाई कैसे करना है, ये पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं, तो ध्यान से video का एक एक स्टेप आप देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ पे दे रहा है कि make sure to read all introduction first, मतलब आप सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन पढ़ लीजिए यहाँ पे कि यहाँ पे कैसे आपको भरना है। तो यहाँ पे दे रहा है कि आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर देना होगा, ऑपरेटर का नाम जो आपके आधार कार्ड में है वही नाम आपको यहाँ पे देना होगा, डेट ऑफ बर्थ दे देना है, मेल फीमेल जो भी है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ईमेल ID देना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे दे देंगे, आपका वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आप दे देंगे और सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपका मोबाइल नंबर भी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक सबमिट वाला ऑप्शन आएगा, जैसे ये सब आप भर देंगे उसके बाद ही ये काम आपको करना है, सबमिट वाला ऑप्शन में आएगा। यहाँ पे आपको मेल ID और यहाँ पे मोबाइल नंबर जो है वो सही देना है क्योंकि परमानेंट ये काम आपको आता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जब आप यहाँ पे अप्लाई कर देंगे ना, उसके बाद आपकी जो CSC ID है एकदम तुरंत ऐसी ही आती है, ठीक है। अब दोस्तों आप अप्लाई करेंगे तो आपके ईमेल ID जो भी आपने ईमेल ID पर दिया होगा वहां पे एक आपको CSC ID जाती है, ठीक है। वहां पे आपको करना क्या है कि यहाँ पे फिर से आपको CSC registration करनी है और यहाँ पे CSC registration लिख के सर्च करना है और यहाँ पे आपको आना है, ठीक है। यहाँ पे जब आप आएंगे तो यहाँ पे एक my account वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको CSC ID जो आपके ईमेल ID पे आई है वो आपको डालना है, ठीक है। उसके बाद फिंगरप्रिंट पे क्लिक करना है।
जो आपने आधार नंबर दिया होगा उसमें जो भी आपका फिंगरप्रिंट होगा, क्योंकि आधार नंबर जिसके नाम से होगा उन्हीं का फिंगरप्रिंट यहाँ पे लगेगा। तो जिसके नाम से आप CSC ID लेंगे उन्हीं का फिंगरप्रिंट लगने वाला है। और फिंगरप्रिंट यहाँ पे लगाएंगे तो उसके लिए मंत्रा या मर्फो का कोई डिवाइस होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं। उसके बाद कैप्चा देके सबमिट करेंगे तो आपकी एक आईडी बन जाती है। यहाँ पे आपको पैन कार्ड भी आपको नंबर डालना पड़ेगा। अब दोस्तों ये CSC ID जो है वो अब आपको लेना कैसे है और कैसे आपको ये CSC ID जो है वो मिलेगा। जैसे कि आपको पता होगा कि CSC ID operator ID वही लोग बना सकते हैं जो CSC के एडमिन, मतलब CSC VLE है, ठीक है। तो दोस्तों CSC VLE अगर है तो उनसे आप CSC की ID ले सकते हैं और वो आपको CSC की ID भी दे देंगे। जैसे कि आपको CSC ID लेने के लिए आपको करना क्या होगा, जैसे कि आपके आसपास में कोई CSC सेंटर चलाता होगा, ठीक है, चाहे आपका कोई दोस्त होगा, चाहे आपका कोई रिश्तेदार होगा जिसके पास CSC ID है और वो चला रहा है, चाहे नहीं भी चला रहा है, ठीक है, तो उससे आप ऑपरेटर ID बनवा सकते हैं, ठीक है। तो वही आपको ऐसा नहीं कि मतलब किसी से भी ऑपरेटर ID बनवा लीजिए, ऐसा नहीं करना है। आपके जो दोस्त होंगे, जो अच्छे मतलब आपके आसपास के लोग होंगे, उनसे आपको CSC ID बनवाना है और ऑपरेटर की कोई भी चार्ज नहीं लगती है, बिल्कुल फ्री में ऑपरेटर ID बन जाता है। आपको मैंने यहाँ पे लाइव प्रूफ दिखाया है, ठीक है। तो ऐसे करके आप एक CSC ID ले सकते हैं और CSC VLE बन सकते हैं। कैसी लगी video कमेंट में जरूर बताइएगा। Video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले video में।